हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग सभी? एंजॉय कर रहे हैं स्टडी को? एंजॉय करना है इसको, ओके। लॉकडाउन का क्या है भाई, है तो ठीक है, प्रॉब्लम है, एक्सेप्टेड, ठीक है, लेकिन इसका पूरा फ़ायदा उठाना है, घर पे रह के मज़े से पढ़ाई करनी है, बस हम यही कर सकते हैं, ओके। सो now आज हमारे पास है पोएम, पोएम पढ़ेंगे हम, ठीक है। वार एंड पीस की जो यूनिट है ये हमारी, ये चल रही है, ठीक है। इसमें जो फर्स्ट चैप्टर है वो हमने कंप्लीट कर लिया है, पैलेस्टाइन और इसराइल वाला, ठीक है। सेकंड जो चैप्टर है वो हम बाद में करेंगे, पहले इसके जो पोएम है ये देख लेते हैं, ओके। बड़ी इंटरेस्टिंग पोएम है। पोएम का नेम है इन फ्लैंडर्स फील्ड, फील्ड्स, ठीक है। फील्ड्स you know खेत होते हैं, और जो फ्लैंडर्स है यहाँ पे एक जगह का नाम है, ठीक है, जो कि बेल्जियम में यहाँ है। बेल्जियम जो है यूरोप का देश है, क्लियर। देखो, Flanders Fields is a common name for the vast grassy areas in the Belgium, where thousands of young men died during the First World War. Red poppies grew in the fields over the graves of the fallen soldiers. ठीक है कि भाई जो ये जगह है फ्लैंडर्स फील्ड्स की, ठीक है, ये बहुत ही मतलब एक कॉमन जगह है जहाँ पे मतलब क्या है, वास्ट, बहुत ज़्यादा वास्ट होता है, बहुत ज़्यादा ग्रासी होता है, घास घास होता है जो, ठीक है, कि भाई जो ये फ्लैंडर्स फील्ड्स है ये ऐसी जगह है, मतलब ये कॉमन जगह है कि बहुत जहाँ जहाँ पे क्या है बहुत ज़्यादा जगह है, घास है, जहाँ बहुत ज़्यादा जगह है उसमें क्या है घास लगी हुई है बहुत ज़्यादा, ठीक है। ऐसा एरिया है बेल्जियम में ये, ठीक है। और वहाँ पे क्या है थाउजेंड्स ऑफ पीपल जो है वो डाइड हो चुके हैं, ठीक है। किसके, कहाँ, किस लिए, क्यों हुए, किस चीज़ के दौरान हुए वो, फर्स्ट वर्ल्ड वार के दौरान हुए, ठीक है। जो फर्स्ट वर्ल्ड वार है उसमें क्या है एक जगह है फ्लैंडर्स फील्ड, वहाँ पे ग्रासी एरिया है, वहाँ पे थाउजेंड्स ऑफ जो है यंग मैन जो है डाइड हुए हैं, मर गए हैं, ठीक है। और वहाँ पे क्या है red poppies grew in the fields, जो रेड पपीज़, पपीज़ यहाँ पे फूल टाइप, फूल का नाम है, ठीक है, लेकिन वैसे इसमें जो डिक्शनरी में है उसका जो मीनिंग है वो एक मेडिसिन के नाम से दिया हुआ है। मेडिसिन मीन्स आप कह सकते हैं उसको दवाई टाइप, ठीक है, ड्रग्स भी कह सकते हैं, ठीक है, उसमें में तो उस मतलब उसका जो है ये फूल है, क्लियर। तो ये वहाँ पे जो है उगा हुआ है, ठीक है, over the graves of the fallen soldiers. Graves क्या होते हैं आपके, कब्र, कब्र नहीं होती जो दफना देते हैं उसको कब्र बन जाती है। ग्रेव होता है कब्र, और कब्रिस्तान क्या हो जाएगा, ग्रेवयार्ड, ओके। हमारे यहाँ पे क्या है जो डेड बॉडी होती है उसको जला दिया जाता है, लेकिन जो अदर कंट्रीज़ हैं वहाँ पे उनको दफना दिया जाता है, तो ग्रेव होगी उनकी कब्र, ठीक है। तो उनकी कब्रों पे जो है वो उग गए हैं रेड पपीज़, रेड कलर के जो फूल हैं उनकी कब्रों पे उग गए हैं। आगे देखो, it is thought that Canadian soldier doctor John McCrae began writing this famous poem on the evening of 2 May 1915, inspired by the death of his friend Alexis Helmer. ठीक है, लेकिन ये विचारा जाता है, ये सोचा जाता है कि जो ये पोएम है किसने लिखी है, डॉक्टर कैनेडियन मैक्री ने लिखी है। ठीक है, कब लिखी थी ये? दो मई को उन्नीस सौ पंद्रह में। किसके इंस्पायर होके उनकी जो फ्रेंड थे उनका उनका देहांत हो गया था, उनकी डेथ हो गई थी। ठीक है, उनके फ्रेंड का नाम एलेक्सिस हेल्मर था, उनसे इंस्पायर होकर जो उन्होंने ये पोएम लिखी और ये बहुत ही फेमस पोएम बन गई। ठीक है, Macri poem lead Macri's poem led to the poppies poppy becoming one of the world's most recognized symbol for soldiers who have died in conflict. ठीक है, जो इस पोएम में जो ये पपी है, जो फूल का जो पौधा है, ठीक है, ये जो सिंबल बन गया है कि इनके लिए जो आपसी झगड़े में जो है सोल्जर्स मारे गए थे उनके लिए। ठीक है, मोस्ट जाना पहचाना सिंबल बन गया ये वर्ल्ड का बहुत ही जाना पहचाना सिंबल बन गया। क्लियर, आगे देखो पोएम में क्या कह रहे हैं। In Flanders fields, Flanders के जो है खेतों में, in Flanders fields the poppies blow between the crosses. ठीक है, फ्लैंडर्स के जो फील्ड फील्ड्स हैं उनके खेतों में जो पपीज़ हैं, ये फूल हैं, वो क्या है, उड़ते हैं बिटवीन क्रॉसेस, क्रॉसेस के बीच में। ठीक है, row and row that mark our places, पंक्ति दर पंक्ति क्या है, ये हमारी जो जगह है उनको मार्क करते हैं कि भाई ये यहाँ पे जो है ये डेड बॉडी यहाँ पे दफनी हुई है, उस चीज़ को इंडिकेट करते हैं, बताते हैं। And in the sky the larks still bravely singing. ठीक है, और जो आसमान में क्या है, लार्क्स, लार्क्स क्या है, एक पक्षी होता है, ठीक है, एक प्रजाति है पक्षी की, ठीक है, स्पेसीज होता है उसमें, प्रजाति को क्या बोलते हैं इंग्लिश में, स्पेसीज। क्लियर, वो जो है आकाश में उड़ रहा है, ठीक है, ब्रेवली सिंगिंग, और जो है बहादुरता से जो है गा रहा है, स्टिल होता है अब भी जो है बहादुरता से वो गा रहा है। Fly scarce heard amid the guns below. ठीक है, तो जो अमिड क्या होता है, जो झगड़ा वगैरह की जो होते हैं ना, उसके जो गन वगैरह की जो आवाज़ें वगैरह, इतना शोर गुल शोर शराबा वगैरह, उसकी जो वॉइस है वो अमिड, ठीक है, तो वो जो है सुनता है कौन, फ्लाई स्कार्स, जो आकाश में जो उड़ रहा है फ्लाई स्कार्स, वो सुनता है। ये भी पक्षी है यहाँ पे कोई। We are dead, we are the dead, ठीक है, हम जो है मृत हैं। Short days ago we lived, कुछ दिनों पहले क्या है हम जिंदा थे। फेल्ट डान, डान को जो है फील कर सकते थे। डान क्या है यहाँ पे, डान होती है डी ए डब्ल्यू एन, जो सुबह सुबह जैसे आप पाँच बजे उठते हो तो वो क्या होती है, भोर, ठीक है, भोर होती है ना, वो होती है भोर। एक होता है dusk, D U S K, dusk, ये होती है संध्या, क्लियर? शाम टाइम सूर्य, सूर्यास्त होता है संध्या, तो ये तो डस्क, पूरी रात भी नहीं होती और दिन भी नहीं रहता संध्या। और ये क्या होता है आपका? Dawn, D A W N होता है भाई, ठीक है। मैं मोबाइल में से देख रहा हूँ, नीचे देख ही नहीं रहा। क्लियर? देखो <clears throat> मोबाइल में से देखना थोड़ा कंसंट्रेशन थोड़ा थोड़ा इधर उधर उधर होता है। आगे देखो, हम्म वी आर डेड, हम जो है मृत हैं। सो डेज अगो, जो हम कुछ दिनों पहले हम जिंदा थे। फेल्ट डान जो है भोर को, जो सुबह सुबह होती है उसको महसूस कर सकते थे। सा सनसेट ग्लो, ठीक है, जो सनसेट है, सूर्य, सूर्यास्त है, उसकी जो है चमक जो है उसको देख सकते थे। लाउड एंड वर लाउड, प्यारे थे और प्यार किए गए थे। And now we lie in Flanders fields, ठीक है, लेकिन अब जो हम कहाँ पे हैं, फ्लैंडर्स के खेतों में हैं। Take up our quarrel with the foe, हमारा जो झगड़ा है वो उस दुश्मन से लो। To your to you from failing hands we throw the torch, ठीक है, मतलब इस फेलिंग क्या होता है, कमज़ोर, कमज़ोर होता है हाथों से क्या है जो टॉर्च है वो नीचे गिर जाती है। वी थ्रो द टॉर्च, ठीक है, हम जो है टॉर्च को गिरा देते हैं। Be yours to hold it high, ठीक है, सब कुछ जो है आपका है, इसको अच्छे से होल्ड करके रखो, पकड़ के रखो ऊंचाई से। If ye break faith with us who die we shall not sleep, ठीक है, यदि क्या है तुम हमारा ही जो है विश्वास तोड़ते हो जो कि मरते हैं, तो हम जो है नहीं सोएँगे। क्लियर? यहाँ पे ये है ना, ये इसको ये का मतलब वाई ओ यू होता है। क्लियर? ये क्या है, एक पुराना फॉर्म है, ओल्ड फैशनड होता है ना, ओल्ड फैशनड क्या होता है, पुराना, एक पुरानी फॉर्म है यू की, यू को ऐसे लिखते थे पहले, ठीक है। वाई ये क्या कह रहा है कि यदि तुम हमारा जो है विश्वास जो है तोड़ते हो तो क्या है, हम हमें नींद नहीं आएगी, ठीक है। We we shall not sleep, हम सोएँगे नहीं। Though poppies grow in Flanders fields, ठीक है, यद्यपि जो है पपीज़ जो है उगते हैं फ्लैंडर्स के खेतों में, जो फूल हैं ये उगते हैं पपीज़ के खेतों में, ठीक है। तो ये क्या है, फर्स्ट वर्ल्ड वार था, उस समय जो है एक पोएम लिखी थी इन्होंने, जॉन मैक्री, ठीक है। तो ये आपकी जो है पोएम थी, बहुत ही स्वीट पोएम है, दुख भरी पोएम है, क्योंकि यहाँ पे लोग काफ़ी मरे हैं, ठीक है। ये पोएम जो अपनी कंप्लीट होती है, ठीक है। क्वेश्चन आंसर जो है अभी इसके साथ ही आपको भेज दिए जाएँगे। ओके, सो समझ में आए अच्छे से, एक बार दोबारा इसको सुनना, क्लियर समझ में आ जाएगा, ठीक है। जो वर्ड मीनिंग्स हैं उनको अपनी नोटबुक में भी लिखा करो, क्लियर। और अपनी जो है जितना भी टाइम बचा है लॉकडाउन को, अपना जो काम है ना फटाफट जो है नोटबुक में, फेयर नोटबुक में करते रहा करो, clear. So I think that's enough for the day. Okay, so see you in the next video. Okay, bye for now, happy learning.